अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर शफीक चीमा है। आप देख रहे हैं NephChat with Dr Shafiq Cheema। अभी हमने ना एक video आ, कुछ दिन पहले लोड की थी डायबिटिक नेफ्रोपैथी पे, डायबिटिक kidney disease में। आ, उसमें मैंने मेंशन किया था कि तीन ऐसी दवाइयाँ हैं जो गुर्दों की प्रोग्रेशन जो है, kidney disease, गुर्दों की दायमी बीमारी का बढ़ना है, उसको रोक सकती हैं। यानी पूरी दुनिया में इस वक्त जो रिसर्च की दुनिया है उसमें एक तहलका मचा हुआ कि पहले सिर्फ एक दवाई थी, अब हमारे पास दो और दवाइयाँ हैं। तो वो कौन कौन सी दवाइयाँ हैं? इससे पहले before I go to detail ये समझ लें, ये जान लें कि जब शुगर होती है उसकी वजह से kidney disease होती है, तो ये दवाइयाँ इस चीज़ का नेमुल बदल नहीं है कि आप शुगर को अच्छा कंट्रोल करें। उसका अच्छा कंट्रोल हर हाल में ज़रूरी है, ब्लड प्रेशर का अच्छा कंट्रोल हर हाल में ज़रूरी है, डाइट जो है उसका रोल अपनी जगह पे है। इसके अलावा और भी बहुत सारी ट्रीटमेंट्स होती हैं जिससे आप गुर्दों की दायमी बीमारी या डायबिटिक नेफ्रोपैथी या गुर्दों की बीमारी जो शुगर की वजह से उसकी प्रोग्रेशन या बढ़ने की रफ्तार को रोक सकते हैं। लेकिन इसके अलावा एडिशनल कुछ चीज़ों से हेल्प होती है। There are certain classes of drug जो एडिशनली हेल्प करती हैं। अब वो जो आप हर वक्त दवाई इस्तेमाल करते हैं कीटोस्टेरल या कीटो अल्फ़ा या अल्फ़ा अमाइनो एसिड, ये वो नहीं है। आप सोच रहे होंगे कि शायद मैं उसकी बात करूँगा। इसी तरह से एक रेनाडेल के नाम से मेडिसिन है, वो भी नहीं है। आ, इसी तरह से कुछ लोग जो है ना लो फास ऐसे ही लिख देते हैं। आप किसी यूरोलॉजिस्ट फिजिशियन के पास आते हैं, kidney disease हुई नहीं होती, कैल्शियम फास्फोरस नॉर्मल होता है, तो वो लो फास लिख देते हैं, ये वो भी नहीं है। इसी तरह से कुछ गुर्दों के मल्टीविटामिन मिलते हैं, वो गुर्दों की बीमारी में एसेंशियल है, उनका बड़ा रोल है, क्योंकि आपकी डाइट रिस्ट्रिक्टेड होती है तो विटामिन डेफिशिएंसी हो सकती है, लेकिन वो गुर्दों की डिजीज़ की प्रोग्रेशन को नहीं रोकते। इसी तरह से लोगों ने बोन वन और पता नहीं क्या क्या मेडिसिन लेते रहते हैं, उनका कोई ख़ास फ़ायदा नहीं होता बीमारी की रफ्तार को बढ़ने से रोकने के लिए। तो जो मैं तीन तीन Drugs की बात करूंगा वो मैं आपको बताता हूँ, लेकिन उसमें दो बातें हैं। एक तो ये कि मैं उनकी क्लास बताऊंगा, स्पेसिफिक Drugs दो वजहों से नहीं बताऊंगा। एक तो ये कि काफ़ी लोग लेना शुरू कर देते हैं, फिर उनमें वो नहीं मुनासिब हो सकती। कुछ लोगों में कुछ साइड इफ़ेक्ट्स का ज़्यादा चांस होता है, कुछ में कुछ कॉन्ट्रा इंडिकेशन होती हैं, कुछ में वो मना होती है। तो हर दवाई जो है ना वो डॉक्टर के मशवरे से लेनी है, नेफ्रोलॉजिस्ट के मशवरे से लेनी है, और आप में उसका फ़ायदा है कि नहीं वो डॉक्टर और नेफ्रोलॉजिस्ट ही बता सकेगा। तो लोग कहते हैं जी दवाई नहीं बताते, मैं दवाई बता दूं, एग्जैक्ट डोज बता दूं, आप लेना शुरू कर दें, आपको कोई साइड इफ़ेक्ट हो जाए तो फिर आप मुझे कहाँ <laughs> पकड़ते फिरेंगे। तो it has to be under the supervision of a physician. तो उसमें नंबर वन याद रखें कि ये डेकेड से ये दवाई बड़ा कॉमनली हम यूज़ करते हैं, जो क्लास है एसी इनहिबिटर या ARB।
इस क्लास में कोई 20-30 मेडिसिन है। They have shown to decrease the progression of kidney disease कि kidney disease जो शुगर की वजह से है उसमें प्रोटीन कम करते हैं पेशाब में, kidney disease की बढ़ने की रफ्तार कम करते हैं। उस पर बहुत ज़्यादा स्टडी हुई है, बहुत रिसर्च है। तो एक ही दवाई अवेलेबल थी। इस क्लास में बहुत सारी दवाइयाँ जैसे एनालाप्रिल है, लिसिनोप्रिल है, लोसार्टन है, वेलसार्टन है, काफ़ी दवाइयाँ हैं, लेकिन वो आप में इंडिकेशन बनती है कि नहीं, आप में कोई कॉन्ट्रा इंडिकेशन तो नहीं है, किस डोज में देनी है, क्या फॉलो करना है, पोटेशियम, क्रिएटिनिन, ये कॉम्प्लिकेटेड चीज़ है, ये आप खुद नहीं कर सकते। लेकिन ये एक ऐसी दवाई है जो गुर्दों की बीमारी की प्रोग्रेशन रोकती है। दूसरे नंबर पे एक नई ग्रुप ऑफ मेडिसिन आई है जो वैसे तो diabetes के लिए, शुगर के लिए, लेकिन वो गुर्दों की प्रोग्रेशन को भी रोकती है। इस ग्रुप का नाम है S G L T two receptor antagonist. उसमें काफ़ी दवाइयाँ आती हैं जैसे dapagliflozin है, कैनाग्लिफ्लोजिन है, उसकी मुख्तलिफ डोजेजेज हैं। हाँ, इसका मैकेनिज़्म ये है कि ये सोडियम को पेशाब में ज़्यादा निकालती है, ग्लूकोज को निकालती है, तो आपका बीपी भी कम होता है, एडीमा भी कम होता है, शुगर भी कम होती है, बेहतर होती है और गुर्दों की बीमारी की प्रोग्रेशन भी रुकती है। लेकिन इसके बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट हैं, जैसे फ़ीमेल में यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो सकता है, कभी कुछ केसेस में कीटोसिस हो सकता है, कुछ और बड़े वियर्ड साइड इफ़ेक्ट्स हैं, तो आप खुद नहीं ले सकते। लेकिन अगर आपका नेफ्रोलॉजिस्ट या डॉक्टर नहीं दे रहा तो आप उससे पूछ सकते हैं कि मेरे लिए ये दवाई मुनासिब है कि नहीं, फिर वो लिखेगा, फिर आप लेंगे। तीसरी ग्रुप ऑफ दवाई जो है ना रिसेंटली आई है, वो एल्डोस्टेरोन रिसेप्टर का एंटेगोनिस्ट है। पहले हमारे पास स्पायरोनोलैक्टोन वगैरह थी और एप्लेरेनोन वगैरह थी, अब उसमें एक नई आई है finerenone। उसने शो किया है कि डायबिटिक में जिनको kidney disease है, इवन एडवांस भी है, उनमें दें तो गुर्दों की बढ़ने की रफ्तार जो है ना बीमारी की रुक जाती है। लेकिन वो भी पाकिस्तान में अवेलेबल नहीं है। और उसमें भी फिर ये है कि उसके साइड इफ़ेक्ट्स हैं, पोटेशियम बढ़ सकता है, बीपी कम हो सकता है, कुछ और साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, वो डॉक्टर ही देगा। तो ये तीन मेडिसिन ऐसी हैं जो कि गुर्दों की बीमारी की बढ़ने की रफ्तार, प्रोग्रेशन उसको कम कर सकती हैं। अगर आपका नेफ्रोलॉजिस्ट, आपका डॉक्टर, आपका फिजिशियन आपको नहीं दे रहा तो आप उनसे पूछें कि आपको ये क्यों नहीं मिल रही, इसकी क्या वजह है जिसकी वजह से नहीं मिल रही। तो अगर आप में अवेयरनेस होगी तो आप अपनी ट्रीटमेंट डायरेक्ट कर सकते हैं। होपफुली आपको ये video पसंद आई होगी। Thank you for watching this. खुदा हाफिज़।